Hello friends, welcome to my channel. अगर आप भी अपने घर में एक ऐसा plant लगाना चाहते हैं जिसको आपको ज़्यादा देखभाल ना करनी पड़े और बहुत ही रेयर और हार्डी plant हो, आपके घर में लगा हुआ सुंदर और यूनिक भी लगे, तो जो मैं plant आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ उस plant को आप ज़रूर लगाएं। उससे पहले आपको अपने पीस लिली plant की अपडेट दिखा देती हूँ, जो कि मैंने लास्ट टाइम आपके सामने propagate किया था। बहुत सारे plant जिसके एक plant से बना लिए थे। तो propagate करने के बाद ये plant जो है मुरझा गए थे, लेकिन दो दिन बाद ये ठीक होने लगे थे और जो इसकी पुरानी पत्तियां हैं वो पीली होने लगी हैं। अभी जब तक इसमें नई ग्रोथ नहीं होगी तब तक plant थोड़ा स्ट्रेस में रहेगा। उसके बाद जो है plant अपनी दोबारा से नए शूट आउट्स निकालेगा, नई ग्रोथ बहुत ही अच्छे से लगाएगा। जो plant मैंने पानी में डाला था वो भी अभी तक ठीक है, उसमें भी ठीक ग्रोथ चल रही है, क्योंकि बरसात है तो plant जो है जल्दी ही अपने आप को हील कर लेगा और सारे plant जो है हेल्दी अपने आप ही हो जाएंगे। अभी तो काफ़ी सारी पत्तियां इसमें पीली हो गई हैं और धीरे धीरे मैं इनको जो हूँ कट करती रह रही हूँ। कुछ कुछ में एक दो में नई नई पत्तियाँ आ रही हैं, पर वो पहले से है या नई निकली है वो अभी डाउट में है। तो चलिए अपने plant की तरफ चलते हैं जिसकी मैं care करने वाली हूँ। ये है alocasia cucullata. इसको बुद्धास पाम भी बोलते हैं और इस पे इसको जो है घर में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसके पत्ते इतने चमकदार और सुंदर हैं कि मन करता है plant को देखते ही रहें। ईयर एलिफेंट, एलिफेंट ईयर भी plant इसको कहते हैं। ornamental plant है ये एक, और tropical rain forest का plant है, मतलब जहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है वहाँ पर बड़े बड़े पेड़ों के नीचे ये plant खुद ही हो जाता है और ज़मीन में तो ये plant बहुत ही बड़े बड़े हो जाते हैं। पॉट में थोड़ा इनका एक लिमिटेड साइज़ रहता है। मैं ये plant पिछले महीने जून में वन फिफ्टी रुपीज़ का लाई थी और जब मैं लाई थी तो ये तीन plant निकले हुए थे इसमें। और अब जो है इसमें एक छोटू सा बेबी plant आ गया है, जो कि आप मेरी वीडियो में ये देख भी पा रहे होंगे। छोटा सा नया plant ये मेरे यहाँ पे रखना है। तो आप भी जब नर्सरी से plant लाए तो ये ज़रूर देख लें कि एक पॉट में एक plant के प्राइस में आपको उसके अंदर कितने plant मिल रहे हैं, जो कि आपको सेम ही रेट में, जैसे वन फिफ्टी रुपीज़ का उन्होंने मुझे दिया, मैंने चेक करके लिया था कि इसमें तीन plant हैं। और इसकी रूट्स जो है पॉट से बाहर अब निकलने लगी हैं। तो मैं आज इसको रिपोर्ट भी करूंगी, इसकी मिट्टी कैसे बनाते हैं, इसकी care कैसे करते हैं, वो पूरी वीडियो जो है मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए ताकि आपको इस plant की पूरी care मिल जाए। तो आ, आप सभी के लिए ये ही एक टिप भी है कि जब भी आप नर्सरी से कोई भी plant लाए तो plant को आप देख लें, अगर वो डिवाइड होने वाला plant है तो उसमें से नए नए बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं तो आप उसी को लें जिसमें ज़्यादा बेबी प्लांट निकल रहे हो, तो आप जो है घर पे लाकर उनको आसानी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये जो है ये plant बहुत ही हार्डी plant होता है और beginners के लिए बहुत ही अच्छा plant है। मिट्टी जो है इसकी आपने वेल ड्रेन बनानी है और कैसे बनानी है वो मैं आपके साथ आगे शेयर करूँगी। मैंने इस प्लांट को पॉट के ऊपर रख दिया था जब इसकी जड़ें बाहर निकलने लगी, ताकि इसकी जड़ें जो है ज़मीन को टच ना करें, क्योंकि जो है उस टाइम गर्मियाँ हो रही थी तो गर्मी में ये प्लांट ख़राब हो सकता था। और ये जो है इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में चलने वाला plant है, इसको आपने डायरेक्ट धूप में नहीं रखना है, नहीं तो इसकी पत्तियाँ जल सकती है। लेकिन अगर आप इस प्लांट को इंडोर रखते हैं, मतलब घर के अंदर रखते हैं, तो आप इसको या तो विंडो में ऐसी जगह रखिए जहाँ पे दिन में बहुत अच्छी खासी लाइट आती हो, रोशनी आपके विंडो पे पड़ती हो। और अगर आप ऐसी जगह रख रहे हैं जहाँ लाइट बहुत ही कम आती है तो इसको हफ्ते में एक बार आप बाहर निकाल कर इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में ज़रूर रखें। बहुत ही सुंदर इंडोर plant है और मोस्टली हर जो है हर कोई इस प्लांट को अपने घर में लगाना चाहता है। वाटरिंग की बात करती हूँ तो ये प्लांट जो है नम मिट्टी पसंद करता है, इसको बिल्कुल भी सूखी मिट्टी पसंद नहीं है। अगर सूखी मिट्टी होगी तो ये प्लांट तुरंत से मर जाएगा या मुरझाने लग जाएगा। तो जब भी आप इसकी मिट्टी बनाएं बिल्कुल वेल ड्रेन बनाएं और जो है मॉइस्ट सॉइल बनाएं। सौगी मिट्टी नहीं बनानी है कि आपने पानी डाला और पानी जो है उसमें कई दिन तक पड़ा रहा। मिट्टी आप ऐसी बनाएं कि आप पानी डालें, पानी नीचे से निकल जाए, लेकिन वो पानी को होल्ड करके रखे। और वेदर की बात करती हूँ तो ह्यूमिडिटी बहुत पसंद करता है। जब जैसे भी बरसात चल रही है तो इसका ये जो है लविंग सीजन है बहुत ज़्यादा। 18 डिग्री से 25 डिग्री का टेम्परेचर ये प्लांट बहुत ही पसंद करता है। ये प्लांट केवल सर्दियों में डॉर्मेंट हो जाता है, हरा भरा रहेगा ये प्लांट, मतलब पत्तियां सारी नहीं झड़ेंगी, लेकिन इसमें कोई भी नई ग्रोथ देखने के लिए नहीं मिलेगी। अभी बरसात चल रही है तो आप इस प्लांट को ज़रूर खरीद कर लाएं, क्योंकि इस टाइम पर ये प्लांट जो है वाइल्डली वाइल्डली बढ़ता है, बहुत ज़्यादा इसमें जो है आपको ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी। खाद इसमें कैसे देनी है, ये प्लांट ज़मीन में तो ज़्यादा कोई खाद नहीं मांगता है, लेकिन जैसे कि हम जो है इसको पॉट में लगाते हैं तो ये प्लांट को खाद की ज़रूरत पड़ती है, तो आप इसे तीन बार खाद दे सकते हैं। सर्दियों में इसको खाद नहीं देनी है। अब आती है इसकी propagation की बारी। तो propagation में आपने जो है फोर्टी परसेंट मिट्टी, ट्वेंटी परसेंट रेत और ट्वेंटी परसेंट कोकोपीट और ट्वेंटी परसेंट खाद। थोड़ी सी मैंने इसमें हल्दी मिलाई है क्योंकि आप मेरे पास फंजीसाइड नहीं है, आप फंजीसाइड इसमें मिलाएं ज़रूर, क्योंकि अभी बरसात में मिट्टी में फंगस लगने का खतरा रहता है। तो आपने जो है इस मिट्टी को बहुत अच्छे से मिला लेना है और इसको बहुत सॉफ्टली बाहर निकालना है। और मैं जो हूँ इसको, इसमें चार प्लांट है, जैसे कि मैं इसको निकाल कर चार प्लांट को अलग अलग चारों पॉट में जो है लगाऊंगी। तो इसकी मिट्टी जो ये मैं लाई हूँ नर्सरी पॉट में ही लगा हुआ था अब तक, बहुत ही अच्छी बनी हुई है क्योंकि बहुत सॉफ्टली आराम से इसकी मिट्टी निकल जा रही है, बिना जड़ों को कोई भी नुकसान हुए, बहुत ही आसानी से ये जो है मिट्टी निकल जा रही है। तो इसको मैं प्रोपोगेट करते करते ये एक चीज़ देख रही थी कि इसमें जो है अंदर जो जाली वाला पॉट आता है ये लगा हुआ है। यहाँ पे आप अगर आपको दिख भी रहा होगा, आप आपको दिख, ये देखिए ये दिख रहा है। तो ये जो है ये एक प्लांट इन्होंने इसमें लगाया होगा और साइडों से इसमें नए प्लांट निकल आए हैं। इस तरह बहुत ही आसानी से ये प्लांट बिना किसी मेहनत के मिट्टी निकालते ही अलग हो गए हैं।
तो ये देखिए नर्सरी जो है इसको आपने बहुत ही आसानी से काटना है। जो इसके अंदर रूट्स थी वो अपने आप ही गलकर कट गई होगी, एक रूट ये बची है, इसको मैं काट देती हूँ। तो आपने ये ध्यान रखना है बस किसी भी प्लांट को लगाते हुए निकालते हुए कि उसकी जड़ों को कोई नुकसान ना पहुँचे, मिट्टी अच्छी बनी हुई हो और इसको आपने निकाल कर अपने प्लांट से हटा देना है, नहीं तो जड़ों जो है फैलने में ये दिक्कत करता है। और साइड से देखिए बहुत अच्छी रूट्स निकली हुई है और बहुत ही आसानी से मुझे मुझे कोई भी इसमें अलग नहीं करना पड़ा, खुद ही ये प्लांट अलग हो जाते हैं अगर आप मिट्टी से इसको निकालोगे तो। और बहुत ही अच्छी रूटिंग इसकी हो रखी है। तो चलिए इसको अभी लगा लेते हैं। और ये इसका मदर प्लांट है, इसको जो है मैं छः इंच के पॉट में वापस लगा रही हूँ। और इस तरीके से इतनी कितनी अच्छी जड़ें निकली हुई है। और इस प्लांट को आप यहाँ से भी प्रोपोगेट कर, कर सकते हैं कटिंग के थ्रू। तो छोटे प्लांट को जो है मैं चार इंच के पॉट में लगा रही हूँ, क्योंकि चार इंच के पॉट इसके लिए बहुत सफिशिएंट है इसको ग्रो करने के लिए। तो आपने भी इसी तरीके से अपने सारे प्लांट लगा लेने हैं। और जो है एक से अब मैं चार बना लूँगी और फिर चार से फिर जाने कितने बना लूँगी, आप भी इसी तरीके से बना सकते हैं। एक चीज़ का और ध्यान रखना है फ्रेंड्स, जो भी आप इसकी ये कटिंग लगाएंगे तो जहाँ पर ये पहले से यहाँ तक बढ़ी हुई थी इसके ऊपर आपने मिट्टी नहीं रखनी है, यहीं तक आपने मिट्टी रखनी है, इसके ऊपर आप मिट्टी नहीं लगाएं, नहीं तो ये जो है इसका स्टेम सड़ भी सकता है। तो आपने बस प्लांट लगाते हुए इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। तो चारों प्लांट मेरे अच्छे से लग गए हैं, इनमें अच्छे से पानी दे देना है आपने और इसको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर इनको धूप ना मिलती हो। वैसे भी ये प्लांट धूप में बिल्कुल सर्वाइव नहीं करेगा, इसलिए मेरे नीचे ही रखे हुए हैं जहाँ पर इनको रोशनी अच्छी मिलती है लेकिन धूप बिल्कुल भी नहीं आती है। तो चलिए अब इसमें प्रॉब्लम बताती हूँ आपको कि प्रॉब्लम अगर इसकी जो है पत्तियों के किनारे भूरे दिखते हैं आपको तो जो है इसकी मिट्टी या तो ज़्यादा सूखी है या ज़्यादा गीली है, पत्तियाँ झुकी दिखती हैं तो तब भी समझ लीजिए इसमें पानी की कमी है, आपने पानी डाल। और पत्तियाँ अगर आपकी पीली होकर गिरने लगे तो समझ लीजिए कि आपके प्लांट में ज़्यादा पानी है। तो आपने जो है उसका सोल्यूशन यही है कि मिट्टी आप अच्छी बनाए तो आपका प्लांट बहुत अच्छा सा चलता रहेगा। एक टिप इसमें यह है कि अगर आपको इसको चारों तरफ से एक जैसा दिखाना है, मतलब ये प्लांट जो है कहीं से भी बढ़ जाता है, तो आप इस प्लांट को जो है हर महीने एक बार घुमाते रहिए। जैसे दीवार के सहारे रखा है तो एक महीने में एक बार उसको घुमा दीजिए तो प्लांट जो है चारों तरफ से एक जैसा बढ़ेगा। कई बार ये प्लांट जो है ऐसा होता है कि घर पर लाते ही सारी पत्तियां गिरा देता है, तो आप घबराएं ना, कुछ दिनों बाद ही अपने आप ही सेटल हो जाता है और नई ग्रोथ दोबारा शुरू करता है। और इसकी पत्तियों को आप ज़रूर अपने कपड़े से साफ़ करें या पानी से ज़रूर साफ़ करें तो प्लांट आपका हमेशा पेस्ट से बचा रहेगा। इसमें जल्दी से कोई पेस्ट नहीं लगता है, लेकिन हाँ पत्तियों के नीचे क्योंकि पत्ते बड़े होते हैं तो मिलीबग्स ज़रूर लग सकती हैं। तो आपने बस केवल इसको साफ़ करना है या फिर इस पर डेली शावरिंग ज़रूर करनी है। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.